हेलो दोस्तों दोस्तों क्या आपके भी फ़ोन का स्टोरेज फुल हो गया है और क्या आप भी अपने फ़ोन का स्टोरेज बढ़ाना चाहते हैं? दोस्तों आज मैं आपको ऐसी दो सेटिंग बताने वाला हूं जिससे आप अपने फ़ोन का स्टोरेज बहुत ही आसानी से बढ़ा सकते हैं। तो ऐसी दो सेटिंग क्या है जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप के पूरा ज़रूर देखिएगा और यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा जिससे कि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों आज मैं आपको वह दो सेटिंग बताने वाला हूं कि वह दो सेटिंग ऐसी क्या है जिसको करने से आप अपने फ़ोन का स्टोरेज 20 GB तक बढ़ा सकते हैं। दोस्तों आपको मैं ऐसे सबसे पहली सेटिंग बता देता हूं। तो वह पहले सेटिंग आपको क्या करनी होगी, आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पर जाना होगा। मोबाइल की सेटिंग पर जाने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग पर जाना होगा। एडिशनल सेटिंग पर जाने के बाद आपको यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, आपको इस डेवलपर ऑप्शन वाले पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पर सबसे लास्ट में नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा, force allow apps to write on external storage, आपको इसे ऑन कर देना है। तो यह आपको तब ऑन करना होगा जब आपके फ़ोन में मेमोरी कार्ड डालने का सिस्टम हो। जिनके फ़ोन में मेमोरी कार्ड डालने का सिस्टम नहीं है, यह सेटिंग उनके लिए मैं नहीं बता रहा हूँ। तो जिसके फ़ोन में मेमोरी कार्ड है और आप इसे डाउनलोड मतलब ऑन कर देते हैं तो इससे फ़ायदा क्या है। अब मान लीजिए आप कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं या कोई भी चीज़ डाउनलोड करते हैं तो वह आपके स्टोरेज में ना डाउनलोड होकर बल्कि आपके मेमोरी कार्ड में डाउनलोड हो जाती है। तो दोस्त इस प्रकार से आप अपने फ़ोन का स्टोरेज बचा सकते हैं। तो दोस्तों ये पहले नंबर की सेटिंग तो मैंने उनके लिए बता दी जिनके फ़ोन में मेमोरी कार्ड पड़ा हुआ है। अब बात आती है जिनके फ़ोन में मेमोरी कार्ड नहीं है और वह क्या करेंगे। तो दोस्तों अब मैं आपको सेकंड नंबर की ट्रिक बताने वाला हूँ जो सबसे मेन है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है डीगो। तो आपको यह degoo app मिल जाएगा। आपको इसे डाउनलोड कर लेने के बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। जब आप इसे ओपन कर लेते हैं आपको इससे फिर जीमेल से अपनी साइन अप कर लेना है। आप किसी भी जीमेल से आप इसे साइन अप कर लेंगे। जब आप इसे साइन अप कर लेते हैं उसके बाद आपको यहाँ से स्किप कर देना है। स्किप कर देने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब मैं सबसे पहले आपको लाइव प्रूफ दिखा दूं कि आपका 20 GB storage बढ़ चुका है। आपको मेन्यू पर जाना होगा और आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर बीस जी बी दिखा रहा होगा, यानी कि आपके फ़ोन का बीस जी बी स्टोरेज बढ़ चुका है। बट मैं आपको एक बात बता दूं, यह स्टोरेज जो है आपका बीस जी बी यह आपके इंटरनल स्टोरेज में ऐड नहीं होता है। जैसे आपने सुना होगा कोल्ड स्टोरेज के बारे में, तो ये उस प्रकार का होता है। जब क्लाउड स्टोरेज जो आप सुना होगा तो उसी प्रकार से इसको भी बोलते हैं। तो आपका बीस जी बी स्टोरेज आपका यह अदर से आपका इसमें ऐड हो चुका है। अब आपको करना क्या होगा, अब मान लीजिए आपको यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। अब आप यहाँ से अपनी कोई भी फ़ोटोज़ हो गई, कैमरा की फ़ोटोज़ हो गई, या आपके कोई डॉक्यूमेंट हो गए, या आपके कोई वीडियोस हो गए, तो आपको इस पर अपलोड कर देना है। जैसे कि मान लीजिए मैंने यहाँ पर काइन मास्टर कैप्चर पर क्लिक करके इसको अलाउ कर दिया। अब आपको इसे अलाउ कर देना है। अलाउ कर देने के बाद आपके फ़ोन में यह ऐड हो जाएंगे, इस पर ऐप पे ऐड हो जाता है। आप यहाँ पर नीचे देख रहे होंगे, यहाँ पर लोडिंग चालू हो चुकी है। तो दोस्तों जब आप इसे कर लेते हैं तो आपकी वो सारी फ़ोटोज़ या वीडियोस आपकी इस पे आ जाते हैं, जिससे कि आपका वो इंटरनल स्टोरेज का स्पेस खाली हो जाता है। आप वहाँ से उसको डिलीट कर देते हैं। उसके बाद अब आपको इस पर जब भी चाहे आप यहाँ से वह अपनी फ़ोटो वीडियोस और आसानी से देख सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने फ़ोन का बीस जी बी इंटरनल स्टोरेज बहुत ही आसानी से बढ़ा सकते हैं। अब देखिए मैं आपको गैलरी पर जाकर दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर वह फ़ोटोज़ आ चुकी हैं। अब इसी प्रकार से आप भी अपने मोबाइल फ़ोन पर degoo app डाउनलोड करके आसानी से अपने फ़ोन का बीस जी बी स्टोरेज बढ़ा सकते हैं। अब आपके मन में यह आ रहा होगा कि यह एप्लीकेशन कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं करेगी, तो मैं आपको वो भी चेक करा देता हूँ। आपको प्ले स्टोर पर जाना होगा। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको यहाँ पर इसकी रेटिंग देख लेनी है। 4.1 की इसकी रेटिंग है और आप यहाँ पर देख सकते हैं एक करोड़ लोगों ने इसको डाउनलोड कर रखा है। तो दोस्तों आप भी समझ सकते हैं कि इतने लोगों ने डाउनलोड कर रखा है, यानी कि यह ऐप किसी भी प्रकार का फ्रॉड नहीं है, बहुत ही अच्छा ऐप है। आप इसे बहुत ही आसानी से डाउनलोड भी कर सकते हैं, जिससे कि आप अपने फ़ोन का बीस जी बी तक स्टोरेज बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको यह video अच्छा लगा हो या जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को एक लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, जिससे कि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।